परिचय। छात्रों, हम सभी सरल रेखाओं के बारे में जानते हैं। क्या कोई बता सकता है कि इन्हें किसने शामिल किया? ठीक है, मैं बताता हूँ। रेखा या सरल रेखा के विचार को प्राचीन गणितज्ञों द्वारा अपनाया गया। यूक्लिड उन्हीं में से एक थे। अध्यापक जी, उन्हें सरल रेखा को अपनाने की आवश्यकता क्यों पड़ी? बच्चों, नगण्य चौड़ाई और गहराई वाली सीधी वस्तुओं को प्रदर्शित करने के लिए उन्होंने सरल रेखा को अपनाया। यूक्लिड ने एक रेखा को लंबाई कम चौड़ाई के रूप में परिभाषित किया और आधारभूत गुणधर्मों के रूप में ऐसे कई सिद्धांत प्रस्तुत किए जो सिद्ध नहीं हो पाए, जिनसे उन्होंने ज्यामिति की रचना की। क्या आपको पता है कि हम उस ज्यामिति को क्या कहते हैं? यूक्लिड ज्यामिति। बच्चों, नगण्य चौड़ाई और गहराई वाली सीधी वस्तुओं को प्रदर्शित करने के लिए उन्होंने सरल रेखा को अपनाया। यूक्लिड ने एक रेखा को लंबाई कम चौड़ाई के रूप में परिभाषित किया और आधारभूत गुणधर्मों के रूप में ऐसे कई सिद्धांत प्रस्तुत किए जो सिद्ध नहीं हो पाए, जिनसे उन्होंने ज्यामिति की रचना की। क्या आपको पता है कि हम उस ज्यामिति को क्या कहते हैं? शाबाश! हाँ, तुम सही हो। यूक्लिड ज्यामिति। लेकिन आधुनिक गणित में रेखा की अवधारणा का उस तरीके से गहराई से संबंध है, जिसके अनुसार ज्यामिति की व्याख्या की जाती है। उदाहरण के लिए, वैश्लेषिक ज्यामिति में तल में एक रेखा को प्रायः उन बिंदुओं के समूह के रूप में परिभाषित किया जाता है, जिसके निर्देशांक दिए गए रैखिक समीकरण को संतुष्ट करते हैं। लेकिन आपतन ज्यामिति में एक रेखा स्वतंत्र वस्तु हो सकती है, जो उन बिंदुओं के समूह से अलग होती है, जो इस पर स्थित होते हैं। आइए सरल रेखाओं के बारे में और जानें। उद्देश्य। इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएँगे। ढाल अंतःखंड रूप की व्याख्या करना। अंतःखंड रूप की व्याख्या करना। लंब रूप को जानना। एक रेखा के व्यापक समीकरण को लिखना। एक बिंदु से रेखा की दूरी ज्ञात करना। दो समांतर रेखाओं के बीच की दूरी ज्ञात करना।
ढाल अंतःखंड रूप। किसी रेखा के समीकरण को प्रदर्शित करने के लिए शायद ढाल अंतःखंड रूप का प्रयोग सबसे अधिक किया जाता है। ढाल अंतःखंड रूप के प्रयोग में समर्थ होने के लिए आपको निम्न करने की ज़रूरत है। एक रेखा की ढाल ज्ञात करना और रेखा का y अंतःखंड ज्ञात करना। सामान्यतः ढाल अंतःखंड रूप में निम्न सूत्र को माना जाता है। Y बराबर mx जमा b, जहाँ m रेखा की ढाल है और b y अंतःखंड है। ढाल अंतःखंड रूप का उदाहरण। उस रेखा का समीकरण ज्ञात करें जो y अक्ष को मूल बिंदु से ऊपर दो इकाई की दूरी पर काटती है और x अक्ष की धन दिशा के साथ 30 डिग्री का कोण बनाती है। हल। ज्ञात है कि यदि हम m ढाल वाली कोई रेखा y अंतःखंड बनाती c है तो रेखा के समीकरण को y बराबर mx जमा c के रूप में व्यक्त किया जाता है। यहाँ c बराबर दो और m बराबर tan 30 डिग्री, जो कि एक बटे वर्गमूल तीन के बराबर है। इस प्रकार दी गई रेखा का अभीष्ट समीकरण है y बराबर x बटे वर्गमूल तीन जमा दो। इसे हल किया जा सकता है x घटा वर्गमूल तीन y जमा दो वर्गमूल तीन बराबर शून्य। अंतःखंड रूप। रेखा का अंतःखंड रूप दोनों अक्षों के अंतःखंडों पर आधारित रेखाखंड का समीकरण होता है। X अक्ष और y अक्ष पर क्रमशः a और b अंतःखंड बनाने वाली रेखा का समीकरण है। X बटे a जमा y बटे b बराबर एक। A x अंतःखंड है, b y अंतःखंड है। A और b अशून्य होने चाहिए।
लंब रूप। किसी रेखा के समीकरण को निर्धारित करने की विधियाँ सामान्यतः रेखा पर एक बिंदु या बिंदुओं के बारे में किसी जानकारी पर निर्भर करती हैं। लंब रूप एक ऐसी विधि है जिसमें रेखा के किसी भी बिंदु के बारे में पहले से जानकारी की ज़रूरत नहीं होती है। रेखा के बारे में इसकी मूल बिंदु से दूरी तथा लंब और x अक्ष के बीच का कोण ज्ञात होता है, जहाँ कोण को x अक्ष की धन दिशा से वामावर्त मापा जाता है। एक सरल रेखा के समीकरण का लंब रूप है x cos अल्फ़ा जमा y sin अल्फ़ा घटा p बराबर शून्य, जहाँ अल्फ़ा x अक्ष से रेखा पर मूल बिंदु से लंब के बीच का कोण है तथा p लंब की लंबाई है। लंब रूप का उदाहरण। उस रेखा का समीकरण ज्ञात करें जो मूल बिंदु से पाँच इकाई की लंबवत दूरी पर है और लंब द्वारा धन x अक्ष के साथ निर्मित कोण 30 डिग्री है। आइए इसे हल करते हैं। यदि P मूल बिंदु से रेखा पर डाले गए लंब की लंबाई है तथा ओमेगा लंब द्वारा x अक्ष की धन दिशा के साथ निर्मित कोण है तो रेखा के समीकरण को इस प्रकार व्यक्त करते हैं। X cos ओमेगा जमा y sin ओमेगा बराबर p। यहाँ p बराबर पाँच इकाई और ओमेगा बराबर तीस डिग्री। इस प्रकार दी गई रेखा का अभीष्ट समीकरण है x cos 30 डिग्री जमा y sin 30 डिग्री बराबर पाँच। इसे हल किया जा सकता है। X वर्गमूल तीन जमा y बराबर दस। रेखा का व्यापक समीकरण ax जमा by जमा c बराबर शून्य रूप की कोई समीकरण जहाँ a और b एक साथ शून्य नहीं है। व्यापक रैखिक समीकरण या रेखा का व्यापक समीकरण कहलाता है। व्यापक समीकरण के विविध रूप। ढाल अंतःखंड रूप। यदि b शून्य के बराबर नहीं है तो ax जमा by जमा c बराबर शून्य को इस प्रकार लिखा जा सकता है।
Y बराबर घटा a x बटे b घटा c बटे b या y बराबर mx जमा स्मॉल c, जहां m बराबर घटा a बटे b, स्मॉल c बराबर घटे c बटे b, y अंतःखंड है। यदि b बराबर शून्य तो x बराबर घटा c बटे a बराबर x अंतःखंड है, जो कि एक ऊर्ध्वाधर रेखा है जिसकी ढाल अपरिभाषित है। अंतःखंड रूप। यदि c शून्य के बराबर नहीं है तो ax जमा by जमा c बराबर शून्य को इस प्रकार लिखा जा सकता है, या x बटे a जमा y बटे b बराबर एक, जहां a बराबर घटा c बटे a बराबर x अंतःखंड, b बराबर घटा c बटे b बराबर y अंतःखंड। यदि c बराबर शून्य तो ax जमा by जमा c बराबर शून्य को इस प्रकार लिखा जा सकता है, ax जमा by बराबर शून्य, जो मूल बिंदु से जाने वाली एक रेखा है और इसलिए अक्षों पर शून्य अंतःखंड है। लंब रूप। मान लें x cos ओमेगा जमा y sin ओमेगा बराबर p। समीकरण ax जमा by जमा c बराबर शून्य या ax जमा by बराबर घटा c के द्वारा प्रदर्शित रेखा का लंब रूप है। इस प्रकार दोनों समीकरणें समान हैं और इसलिए a बटे cos ओमेगा बराबर b बटे sin ओमेगा बराबर घटा c बटे p। इससे हमें प्राप्त होता है cos ओमेगा बराबर घटा ap बटे c और sin ओमेगा बराबर घटा bp बटे c। और अब sin वर्ग ओमेगा जमा cos वर्ग ओमेगा बराबर घटा ap बटे c पूरे का वर्ग जमा घटा bp बटे c पूरे का वर्ग बराबर एक, या p वर्ग बराबर c वर्ग बटे a वर्ग जमा b वर्ग, या p बराबर जमा घटा c बटे a वर्ग जमा b वर्ग का वर्गमूल। इसलिए cos ओमेगा बराबर जमा घटा a बटे a वर्ग जमा b वर्ग का वर्गमूल और sin ओमेगा बराबर।
जमा घटा b बटे a वर्ग जमा b वर्ग का वर्गमूल। इस प्रकार समीकरण ax जमा by जमा c बराबर शून्य का लंब रूप है। X cos ओमेगा जमा y sin ओमेगा बराबर p, जहां cos ओमेगा बराबर जमा घटा a बटे a वर्ग जमा b वर्ग का वर्गमूल sin ओमेगा बराबर जमा घटा b बटे a वर्ग जमा b वर्ग का वर्गमूल तथा p बराबर जमा घटा c बटे a वर्ग जमा b वर्ग का वर्गमूल। रेखा के व्यापक समीकरण का उदाहरण तीन एक्स घटा चार वाई जमा पांच बराबर शून्य को सभी रूपों में व्यक्त करें। हल। ढाल अंतःखंड रूप y बराबर तीन बटे चार एक्स जमा पांच बटे चार, जहां m बराबर ढाल बराबर तीन बटे चार, c बराबर पांच बटे चार अर्थात y अंतःखंड। अंतःखंड रूप तीन एक्स घटा चार वाई बराबर घटा पांच, तीन एक्स बटे घटा पांच जमा चार वाई बटे पांच बराबर एक, x बटे घटा पांच बटे तीन जमा y बटे पांच बटे चार बराबर एक। अंतःखंड रूप x अंतःखंड बराबर घटा पांच बटे तीन, y अंतःखंड बराबर पांच बटे चार। लंब रूप तीन एक्स घटा चार वाई बराबर घटा पांच घटा तीन एक्स जमा चार वाई बराबर पांच, पांच से भाग करने पर घटा तीन एक्स बटे पांच जमा चार वाई बटे पांच बराबर पांच बटे पांच बराबर एक। एक्स कॉस अल्फा जमा y साइन अल्फा बराबर p, p शून्य से अधिक है, जहां कॉस अल्फा बराबर घटा तीन बटे पांच, साइन अल्फा बराबर चार बटे पांच, p बराबर एक।
रेखा तीन एक्स घटा चार वाई जमा दो बराबर शून्य के समांतर और बिंदु घटा दो तीन से जाने वाली रेखा का समीकरण ज्ञात करें। हल। दी गई रेखा का समीकरण है तीन एक्स घटा चार वाई जमा दो बराबर शून्य या y बराबर तीन एक्स बटे चार जमा दो बटे चार या y बराबर तीन एक्स बटे चार जमा एक बटे दो, जो y बराबर mx जमा c रूप की है। दी गई रेखा की ढाल तीन बटे चार है। ज्ञात है कि समांतर रेखाओं की ढालें समान होती हैं। इसलिए दूसरी रेखा की ढाल है m बराबर तीन बटे चार। अब उस रेखा का समीकरण जिसकी ढाल तीन बटे चार है और जो बिंदु घटा दो तीन से गुजरती है, तीन एक्स घटा चार वाई जमा अट्ठारह बराबर शून्य। एक बिंदु की रेखा से दूरी। एक बिंदु की रेखा से दूरी बिंदु से रेखा पर डाले गए लंब की लंबाई होती है। एक रेखा ए एक्स जमा बी वाई जमा सी बराबर शून्य की बिंदु एक्स एक वाई एक से लंबवत दूरी d को इस प्रकार व्यक्त करते हैं। D बराबर ए एक्स एक जमा बी वाई एक जमा सी का मापांक बटे ए वर्ग जमा बी वर्ग का वर्गमूल। उदाहरण, बिंदु तीन घटा पांच की रेखा तीन एक्स घटा चार वाई घटा छब्बीस बराबर शून्य से दूरी ज्ञात करें। हल, दी गई रेखा है तीन एक्स घटा चार वाई घटा छब्बीस बराबर शून्य। इसे एक नाम दें। एक की तुलना रेखा के व्यापक समीकरण ए एक्स जमा बी वाई जमा सी बराबर शून्य से करने पर हमें प्राप्त होता है ए बराबर तीन, बी बराबर घटा चार और सी बराबर घटा छब्बीस। दिया गया बिंदु है एक्स एक वाई एक बराबर तीन घटा पांच। दिए गए बिंदु की दी गई रेखा से दूरी d तीन बटे पांच है।
दो समांतर रेखाओं के बीच की दूरी। दो समांतर रेखाओं y बराबर mx जमा c1 और y बराबर mx जमा c2 के बीच की दूरी को इस प्रकार व्यक्त करते हैं। D बराबर c1 घटा c2 का मापांक बटे एक जमा m वर्ग का वर्गमूल। यदि रेखाएँ व्यापक रूप में हों, अर्थात ax जमा by जमा c1 बराबर शून्य और ax जमा by जमा c2 बराबर शून्य तो उनके बीच की दूरी है d बराबर c1 घटा c2 का मापांक बटे a वर्ग जमा b वर्ग का वर्गमूल। उदाहरण, समांतर रेखाओं तीन एक्स घटा चार वाई जमा सात बराबर शून्य और तीन एक्स घटा चार वाई जमा पाँच बराबर शून्य के बीच की दूरी ज्ञात करें। हल, यहाँ a बराबर तीन, b बराबर घटा चार, c एक बराबर सात और c दो बराबर पाँच। इसलिए अभीष्ट दूरी है d बराबर सात घटा पाँच का मापांक बटे तीन वर्ग जमा घटा चार वर्ग का वर्गमूल बराबर दो बटे पाँच। क्या आप जानते हैं दो रेखाओं का प्रतिच्छेद बिंदु? मान लें दो रेखाओं के समीकरण हैं ए एक एक्स जमा बी एक वाई जमा सी एक बराबर शून्य, इसे एक नाम दें और ए दो एक्स जमा बी दो वाई जमा सी दो बराबर शून्य, इसे दो नाम दें। मान लें कि ये दोनों रेखाएँ एक बिंदु P x एक वाई एक पर प्रतिच्छेद करती हैं, तब x एक y एक दी गई समीकरणों में से प्रत्येक को संतुष्ट करता है। इसलिए a एक x एक जमा b एक y एक जमा c एक बराबर शून्य और a दो x एक b दो y एक जमा c दो बराबर शून्य। वज्र गुणन द्वारा इन दोनों को हल करने पर हमें प्राप्त होता है।
यहाँ एक और दो के प्रतिच्छेद बिंदु के निर्देशांक हैं। सारांश। आइए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएँ। M ढाल वाली रेखा पर बिंदु x, y और y अंतःखंड c रेखा पर स्थित होते हैं। यदि और केवल यदि y बराबर mx जमा c हो। यदि m ढाल वाली एक रेखा x अंतःखंड d बनाती है तो रेखा का समीकरण y बराबर m गुणा x घटा d होता है। X और y अक्ष पर क्रमशः a और b अंतःखंड बनाने वाली एक रेखा का समीकरण x बटे a जमा y बटे b बराबर एक होता है। मूल बिंदु से लंब दूरी p तथा लंब और धन x अक्ष के बीच ओमेगा कोण वाली रेखा के समीकरण को x cos ओमेगा जमा y sin ओमेगा बराबर p द्वारा व्यक्त किया जाता है। Ax जमा by जमा c बराबर शून्य रूप का कोई समीकरण जिसमें a और b एक साथ शून्य न हो, व्यापक रैखिक समीकरण या एक रेखा का व्यापक समीकरण कहलाता है। एक रेखा ax जमा by जमा c बराबर शून्य की एक बिंदु x एक y एक से लंबवत दूरी को इस प्रकार व्यक्त करते हैं। समांतर रेखाओं ax जमा by जमा c एक बराबर शून्य और ax जमा by जमा c दो बराबर शून्य के बीच की दूरी को इस प्रकार निरूपित करते हैं।